Hello student, good morning. आज जो हम वीडियो शुरू कर रहे हैं उसमें Muscle Physiology के बारे में पढ़ेंगे। Muscle Physiology को तीन चार वीडियो के अंदर हम ख़त्म करेंगे और जो आज का वीडियो है उसमें हम मुख्यतः जो Muscle Physiology है या पेशियों की जो कार्यकी है उसका इंट्रोडक्टिव पार्ट है उसको लेंगे। अ, इसमें जो आपके चैप्टर में है मुख्य रूप से जो आपको पढ़ना है वो जो पेशी, पेशी होती हैं उनकी जो फंक्शनल स्ट्रक्चर है उसको जानना है। फंक्शनल स्ट्रक्चर के बाद आपको जो Muscle Physiology है या कार्यकी है उसके बारे में जानना है, यानी पेशियाँ कैसे काम करती हैं। ठीक है, तो इस तरह से इस वीडियो को हम, ये जो टॉपिक है आपका Muscle Physiology, इसको तीन चार वीडियो में समाप्त करेंगे। तो सबसे पहले Muscle Physiology में जो आपको जानना है, आप जानते होंगे कि जो मसल्स हैं ये हमारे शरीर का एक मुख्य भाग हैं। ठीक है, और जो हमारे शरीर में गति होती हैं उनके लिए उत्तरदायी हैं। शरीर और इसके जो भागों का संचालन है, मूवमेंट है, मुख्य रूप से वो पेशियों के द्वारा होता है। पेशियां क्या करती हैं आप जानते हो, जैसे कि पेशियां रासायनिक ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित करती हैं। ये जो पेशियां होती हैं ये छोटे-छोटे तंतुओं या फाइबर्स की बनी होती हैं। वस्तुतः जो पेशियां हैं ये जो आपका प्रेरक उपकरण होते हैं नर्व्स के, उनका जो मोटर एपरेटस जिसे कहते हैं उसका एक एक्टिव पार्ट है। इनके कॉन्स्ट्रक्शन के फलस्वरूप ही विभिन्न प्रकार की गतियां होती हैं। तो जो मसल्स हैं तो या मसल मस्कुलर जो सिस्टम है, एक बायोलॉजिकल सिस्टम है जो क्या करता है, मूवमेंट प्रोड्यूस करता है या हमारे शरीर को गति प्रदान करता है। ये जो मसल्स होती हैं ये एम्ब्रियोनिक जर्म सेल्स की जो मीजोडर्मल लेयर होती है उससे बनी हुई होती हैं। या इनकी उत्पत्ति किससे होती है, मसल्स की उत्पत्ति या पेशियों की उत्पत्ति किससे होती है, एम्ब्रियोनिक जर्म सेल की मीजोडर्मल लेयर है उससे होती है। और इनके मुख्य रूप से फंक्शन मूवमेंट है, वो चाहे आपके पूरे शरीर का मूवमेंट हो, बॉडी के किसी पार्ट का मूवमेंट हो, या फिर जो आपके इंटरनल ऑर्गन्स होते हैं जैसे आपकी एलिमेंट्री कैनाल है, हार्ट है, या कोई भी आपका जो इंटरनल ऑर्गन है उसमें जो मूवमेंट होते हैं उसके लिए भी ये पेशियां ही उत्तरदायी होती हैं। ठीक है, इन सभी पेशियों के आप यदि करेक्टर्स की बात करें, जो इसके करेक्टरिस्टिक्स होते हैं वो होती है एक्साइटेबिलिटी या इरिटेबिलिटी। तो ये क्या, इसका मतलब क्या है कि ये किसी भी तरह के स्टिमुलेट के लिए की वजह से एक्साइट होती हैं या इरिटेट होती हैं। तो इनमें एक्साइटेबिलिटी पाई जाती है, कॉन्ट्रैक्टिलिटी होती है, यानी इनमें संकुचन की क्षमता होती है, या ये शॉर्ट हो सकती हैं, छोटी हो सकती हैं, जिससे कि क्या है, बॉडी को मूवमेंट प्रोड्यूस होता है, बॉडी के या किसी भी जो बॉडी पार्ट है उसमें मूवमेंट होता है। दूसरा, इनमें एक्सटेंसिबिलिटी होती है, that means ability to extend, या इनमें लंबे होने की क्षमता होती है या स्ट्रेच करने की क्षमता होती है, जो कि मसल्स को, या इसकी वजह से मसल्स क्या अपनी जो पूर्व अवस्था होती है, यानी कॉन्ट्रैक्टिलिटी, कॉन्ट्रैक्ट हो गया या शॉर्ट हो गई, उसके बाद क्या होगी, एक्सटेंसिबिलिटी चाहिए जिससे कि वो दोबारा से अपनी मूल अवस्था में आ सके। तो ये कुछ क्या है, मसल्स के करेक्टर्स होते हैं, ठीक है, जैसे एक्साइटेबिलिटी है, कॉन्ट्रैक्टिबिलिटी है और एक्सटेंसिबिलिटी है। तो बॉडी की जितनी भी गतियां हैं वो पेशियों की वजह से होती हैं, और ये पेश तंत्रिकाएं, पेशियों का संबंध केंद्रीय जो तंत्रिका तंत्र होता है उसके साथ होता है। पेशियों में प्रेरक और जो संवेदी तंत्रिका तंतु होते हैं, पेशियों को संकुचित करने वाले तंत्रिका आवेग मस्तिष्क से प्रेरक तंतु या जो मोटर न्यूरॉन्स होते हैं, फाइबर्स होते हैं, उनके द्वारा भेजे जाते हैं। आकृति के आधार पर हम पेशियों को छोटी, बड़ी या चौड़ी पेशी कह सकते हैं, ठीक है। लेकिन ये जितनी भी पेशियां हैं ये विभिन्न लंबाई के फाइबर्स होते हैं उनकी बनी होती हैं, और इन फाइबर्स को हम मायोफाइबर्स या पेशी तंतु कहते हैं। और इनमें भी छोटे महीन तंतु होते हैं जिनको हम मायोफिब्रिल्स कहते हैं। अब हम पेशी जो हैं उनके प्रकार के बारे में बात करते हैं। तो जो पेशियां होती हैं वो हिस्टोलॉजिकली, फिजियोलॉजिकली और जो स्ट्रक्चरली है उनकी भिन्नताओं के आधार पर मुख्य रूप से हम तीन भागों में इनको बांटते हैं। पहली होती हैं रेखित अथवा ऐच्छिक पेशियां, स्ट्रिएटेड, स्ट्रिप्ड स्केलेटन और वॉलेंट्री मसल्स। यानी रेखित या ऐच्छिक जो पेशियां होती हैं उनको हम रेखित इसलिए कहते हैं, जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हो, जैसे कि यहाँ पे देख रहे हो, ये क्या है, ये आपकी कौन सी पेशियाँ हैं, रेखित या ऐच्छिक पेशियाँ हैं। तो इसमें आप क्या देख रहे हो, ये रेखाएँ इस तरह की रेखीय संरचना है, इसलिए इनको हम स्ट्रिएटेड मसल्स कहते हैं। ये जो पेशियाँ होती हैं ये जो वर्टिब्रेट एनिमल्स हैं उनके स्केलेटन से जुड़ी रहती हैं, जिनसे वो अपनी इच्छा अनुसार कार्य कर सकता है, इसीलिए इनको हम क्या कहते हैं, वॉलेंट्री मसल्स कहते हैं। कैसी मसल्स कहते हैं, वॉलेंट्री या ऐच्छिक पेशियां कहते हैं। स्केलेटन से जुड़ी होती हैं इसलिए इनको स्केलेटन मसल्स कहते हैं। ठीक है, तो जो ऐच्छिक पेशियां हैं या जो रेखित पेशियां हैं उनको हम रेखित, स्ट्रिप्ड या स्केलेटन या फिर ऐच्छिक वॉलेंट्री मसल्स कहते हैं। ठीक है, तो कंकाल पेशियां भी कहते हैं, ऐच्छिक पेशियां भी कहते हैं, रेखित पेशियां भी कहते हैं। ये हैं। और ये आपकी आप स्ट्रक्चर देख ली, ये इस तरह की इनकी ये स्ट्रिएटेड स्ट्रक्चर होती है। और इसको यदि फाइन स्ट्रक्चर देखें तो इस तरह की दिखाई देती हैं हिस्टोलॉजिकली। इसके बाद जो दूसरी प्रकार की पेशियां हैं वो होती हैं आपके अरेखित पेशी। ये पहली रेखित पेशी, दूसरी अरेखित पेशी और तीसरी हृदय पेशियां। तो तीन तरह की इसमें पेशियां होती हैं। जो अरेखित पेशियां होती हैं ये जो वर्टिब्रेट्स होते हैं उनके इंटरनल ऑर्गन्स की पेशियां जो होती हैं वो रेखित पेशियों से कुछ भिन्न होती हैं। ठीक है, जो वर्टिब्रेट्स हैं उनके जो इंटरनल ऑर्गन्स हैं उनकी जो पेशियों के गुण हैं वो कुछ रेखित जो पेशी है, ऊपर वाली आपने वॉलेंट्री पेशियां देखी, उनसे अलग होते हैं। ये यदि स्ट्रक्चरली देखें तो नॉन स्ट्रिएटेड होती हैं। जैसे इनमें जो आपके इस, ये इस तरह की स्ट्रिएटेड स्ट्रक्चर है वो इनमें नहीं मिलती है। ठीक है, तो जैसे आप यहाँ पर देख पा रहे हो, ये ये कैसी हैं, ये आपकी अरेखित पेशियां हैं। कैसी पेशियां हैं ये? अरेखित पेशियां हैं। इनमें आप इस तरह की कोई स्ट्रक्चर नहीं देख पाओगे। तो ये क्या होती हैं, संरचना के तौर पर देखें जाए तो ये नॉन स्ट्रिएटेड होती हैं, या फिर इनको चिकनी पेशियां भी कह देते हैं। ठीक है, कैसी? स्मूथ मसल्स। क्योंकि ये इनवॉल्यूंटरी होती हैं, अनैच्छिक होती हैं, इन पर हमारी इच्छाओं के अनुसार इनका संचालन नहीं होता, इसलिए इनको अनैच्छिक पेशियां कह देते हैं।
दूसरा, ये बॉडी के जो इंटरनल ऑर्गन्स हैं उनमें मिलती हैं, इसलिए इनको हम विसरल मसल्स भी कहते हैं या अंतरांग पेशियां भी कह देते हैं। तो ये पहले प्रकार की आपकी स्केलेटल मसल्स हो गई, दूसरे प्रकार की आपकी अरेखित या अनैच्छिक पेशियां हो गई। ये पेशियां कोमल, ये इनकी जो स्ट्रक्चर है वो कोमल तर्कु रूपी होती है, स्पिंडल शेप्ड होती है, है ना, इस तरह की संरचना होती है। कोमल तर्कु रूप या स्पिंडल शेप लंबी कोशिकाओं की बनी होती हैं। इनमें जो इनकी जो सेल्स हैं या पे, पेशी है ये जो अरेखित, इसके अंदर एक बड़ा ओवल शेप केंद्रीय केंद्रक होता है, ठीक है। और अरेखित पेशियों की जो कोशिका परत या लेयर में व्यवस्थित होती है, ये हमेशा कैसी लेयर में व्यवस्थित होती हैं, जो कि कनेक्टिव टिश्यूज़ के द्वारा आपस में जुड़ी हुई रहती हैं। इस प्रकार की जो पेशियां हैं वो वर्टिब्रेट के शरीर के आंतरिक अंग जैसे आहार नाल है, रक्त वाहिनी है और जो रेस्पिरेटरी पाथ हैं उनमें आपके जो मूत्रीय और जनन अंग हैं उनकी दीवारों में मिलती हैं। तो जितने भी विसरल ऑर्गन्स हैं उनमें सब में इसी प्रकार की अनैच्छिक पेशियां या अरेखित पेशियां पाई जाती हैं। इसीलिए अंतरांगों में पाए जाने की वजह से इनको अंतरांग या पेशियां या विसरल मसल्स भी कहते हैं। ये पेशियां अपनी जो जो हम लोग हैं उनकी इच्छा के अधीन नहीं होती, यानी एनिमल्स की इच्छा के अधीन नहीं होती हैं, अतः इनको हम इनवॉल्यूंटरी या अनैच्छिक पेशियां भी कहते हैं। ठीक है, तो ये जो रे अरे, रे, अरेखित पेशी हैं इनकी यदि तुलना रेखित पेशियों से की जाए तो इन पेशियों में क्या होता है, जो रेखित पेशियां होती हैं, ये जो स्केलेटन मसल्स होती हैं, ये धीरे धीरे और अधिक समय के लिए संकुचित होती हैं। ठीक है, और जो चिकनी है ये कम समय के लिए, अरेखित पेशियां ये लंबे समय तक संकुचन कर सकती हैं जबकि वो कम के लिए। रेखित पेशियों की अपेक्षा जो चिकनी पेशी हैं इनमें जो टेंसिबिलिटी होती है, तन्यता होती है, वो अधिक होती है, जो अंगों के फंक्शंस के लिए आवश्यक है। जो आपके इंटरनल ऑर्गन्स हैं उनकी फंक्शनलिटी की आवश्यक है कि इनमें जो टेंसिबिलिटी है वो ज़्यादा हो, तो इसलिए इनमें क्या होती है, स्केलेटन मसल्स की अपेक्षा टेंसिबिलिटी या तन्यता अधिक होती है। जैसे आपके कुछ ऑर्गन्स की बात करें, जैसे आमाशय, स्टोमक, तो खाना कितना ही खा ले कोई जानवर या कोई इंसान, ये मसल्स क्या है, फैलने की क्षमता बहुत ज़्यादा रखती हैं और लंबे समय तक फैली रह सकती हैं। तो आमाशय है, ऐसे ही प्रेग्नेंट वुमेंस का गर्भाशय है, तो गर्भाशय में जो पेशियाँ हैं वो भी काफ़ी फैलने की क्षमता रखती हैं। तो इस तरह से जो अरेखित पेशियाँ हैं वो रेखित पेशियों की अपेक्षा अधिक तन्य होती हैं। और जो ये अरेखित पेशियाँ हैं, इनमें रासायनिक प्रक्रिया भी जो एटीपी के और ग्लाइकोजन के लैक्टिक एसिड में परिवर्तन पर आधारित होती है। वास्तविक जो संकुचन है वो एक्टोमाइसिन की अवस्था में परिवर्तन से होता है, लेकिन अरेखित पेशियों में ये स्पष्ट रूप से अभी तक देखा नहीं गया है। तीसरे प्रकार की जो पेशियां हैं ये हैं कार्डिक मसल्स, यानी इनको कहते हैं हृदय पेशियां। ये जो वर्टिब्रेट्स हैं उनके जो हार्ट है उसमें मिलती हैं, इसलिए इनको हृदय पेशियां कहते हैं। इन पेशियों में जो कार्डिक मसल्स हैं, हृदय पेशियां हैं, इनमें भी क्या होता है, कोमल आड़ी धारियां या स्ट्रिप्स होती हैं, परंतु ये कैसी होती हैं, ब्रांच्ड होती हैं। कैसी होती हैं, आप देख रहे हो ये किस तरह की होती हैं, ये ब्रांच्ड होती हैं, शाखित होती हैं। ये इनका इंपॉर्टेंट करेक्टर है। कैसी होंगी, शाखित होंगी। तो ये वर्टिब्रेट्स के हार्ट में मिलेंगी। इन पेशियों के तंतुओं में कोमल और आड़ी रेखाएं होंगी, स्ट्रिप्स होंगी, और शाखायुक्त होने के कारण एक जाल जैसी संरचना बनाएंगी। ये आप स्ट्रक्चरली देखो तो कैसी दिख रही हैं, ये ये रेखित पेशियां दिख रही हैं। कैसी दिख रही हैं, रेखित, रेखित दिख रही हैं। बट जैसे स्केलेटन मसल्स रेखित हैं वैसे ये रेखित हैं, बट जो स्केलेटन मसल्स हैं या कंकालीय पेशियां हैं ये ऐच्छिक होती हैं, लेकिन ये जो कार्डिक मसल्स होती हैं ये अनैच्छिक होती हैं। तो ये इनमें अंतर है, ठीक है। संरचना के तौर पर देखें तो ये आपको कैसी दिखेंगी, ये स्केलेटन मसल्स जैसी दिखेंगी, बट ये ब्रांच्ड होती हैं। दूसरा, ये अनैच्छिक होती हैं और ब्रांच होती हैं, ठीक है। तो इसलिए इनमें इंटरकनेक्टिंग जो नेट है या अंतर संयोजी जो जाल है वो बनाती हैं। तो इस तरह से आपकी ये क्या है, पेशियों के प्रकार हो गए। तो पेशियां तीन प्रकार की हो गई आपकी, रेखित पेशियां या जिनको अनैच्छिक पेशियां कहते हैं, या फिर उनको कंकाल से जुड़ी होती हैं इसलिए कंकालीय पेशियां भी कह देते हैं। दूसरी अरेखित पेशियां हैं या अनैच्छिक पेशियां हैं जो जो बॉडी के जो इंटरनल ऑर्गन्स या विसरल ऑर्गन्स होते हैं उनके अंदर पाई जाती हैं, इसलिए इनको विसरल मसल्स भी कह देते हैं। और इनको चिकनी होती हैं संरचना में, तर्करूपी संरचना होती है, तो इनको स्मूथ मसल्स भी कह देते हैं। तीसरे प्रकार की हृदय पेशियाँ हैं या हार्ट कार्डिक मसल्स हैं, ठीक है। ये संरचना में तो रेखित जैसी दिखती हैं, परंतु कैसी होती हैं, जालिका रूप होती हैं, ब्रांच्ड होती हैं, इसलिए एक इंटरकनेक्टिंग नेटवर्क का रूप बनाती हैं। परंतु स्केलेटन मसल्स जो रेखित पेशियां वो कैसी हैं, ऐच्छिक। ये रेखित जैसी संरचना होने के बावजूद भी कैसी हैं, अनैच्छिक पेशियां हैं। इसलिए आपका हार्ट का जो हार्ट बीट है उनको आप रेगुलेट नहीं कर सकते, आप हृदय के धड़कन को कम ज़्यादा नहीं कर सकते, बंद नहीं कर सकते अपनी इच्छा से, ठीक है। तो इसलिए कैसी हैं, अनैच्छिक पेशियां हैं। ठीक है, इस, ये हमारा इंट्रोडक्टरी पार्ट हो गया। इंट्रोडक्शन में कुछ ज़्यादा नहीं जानना है आपको, केवल क्या जानना है कि हृदय की जो आपकी जो पेशियां हैं वो तीन प्रकार की हैं, ठीक है। पहली रेखित या ऐच्छिक पेशियां, दूसरी अरेखित या अनैच्छिक पेशियां, और तीसरी, इसके अलावा इनको थोड़ा सा यदि शॉर्ट में एक बार चाहो तो तीनों पेशियों के अंदर में जो अं-, अंतर है उसको देख लेते हैं। तो तीनों पेशियों की यदि तुलना करें तो जो अरेखित पेशियां हैं, यानी कौन सी, जो विसरल ऑर्गन्स में मिलती हैं, या अनैच्छिक होती हैं, रेखित पेशियां ऐच्छिक होती हैं और हृदय पेशियां अनैच्छिक होती हैं। या नियंत्रण के आधार पर तीनों पेशियों की तुलना करें तो अरेखित अनैच्छिक होती हैं, रेखित ऐच्छिक होती हैं और जो कार्डिक मसल्स हैं वो अनैच्छिक होती हैं। स्थिति देखें तो जो अरेखित या स्मूथ मसल्स हैं वो आपके अंतरांगों की दीवार में मिलती हैं, रेखित पेशियां आपके कंकाल से जुड़ी हुई या स्केलेटन से जुड़ी हुई होती हैं और जो हृदय पेशियां हैं वो हृदय की दीवार में पाई जाती हैं। संकुचन की दर के आधार पर देखें तो जो स्मूथ मसल्स हैं उनमें सबसे कम संकुचन होता है, रेखित पेशियां हैं सबसे अधिक होता है और जो हृदय पेशियां हैं उनमें मध्यम प्रकार का संकुचन या संकुचन की दर पाई जाती है। संकुचित रहने की क्षमता अरेखित पेशियां जो विसरल ऑर्गन्स में मिलती हैं या स्मूथ मसल्स हैं उनमें सबसे ज़्यादा होती है, यानी सबसे लंबे समय तक ये संकुचित रह सकती हैं। जबकि जो रेखित पेशियां हैं या स्केलेटन मसल्स हैं ये इनमें संकुचित रहने की क्षमता कम समय के लिए होती है या सबसे कम होती है और हृदय पेशियों में मध्यम प्रकार की। यदि इनके जो मायोफाइब्रल्स होते हैं, पेशी तंतु, पेशी तंतु होते हैं, जो अरेखित पेशियां हैं कैसी होती हैं, shape by shape spindle shaped होती हैं। इनमें केवल एक केंद्रक पाया जाता है, यानी मोनोन्यूक्लियर होती हैं। और जो रेखित पेशियां हैं उनमें कई न्यूक्लियस पाए जाते हैं, एक मायोफाइब्रल में, फाइबर में कई केंद्रक पाए जाएंगे। और जो कार्डिक मसल्स हैं, हृदय पेशियां, उनमें एक या दो केंद्रक होंगे। तो प्रत्येक तंतु या प्रत्येक मायोफाइब्रल में यदि केंद्रकों की संख्या के आधार पर अंतर करें तो अरेखित या स्मूथ मसल्स में केवल एक केंद्रक होगा और रेखित में कई होंगे, जबकि हृदय जो मसल्स हैं या कार्डिक मसल्स हैं उनमें एक या दो हृदय पाए जाएंगे। केंद्रक की यदि स्थिति देखें तो जो अरेखित पेशियां हैं उनमें केंद्रक की स्थिति केंद्रीय होगी, जबकि रेखित में परिधीय होगी, ऊपर जो फाइबर आपका मायोफाइब्रल है उसके ऊपर, और जबकि जो कार्डिक मसल्स हैं उनमें भी सेंट्रली न्यूक्लियस की पोजीशन होगी। और जो इसमें आपने स्ट्रिप्स देखी यानी धारियाँ देखी आड़ी, वो अरेखित पेशी में अनुपस्थित थी, इसलिए इनको स्मूथ मसल्स कहते हैं। रेखित पेशियों में उपस्थित थी और हृदय पेशियों में भी उपस्थित थी। तो इस तरह से आप तीनों तरह की जो पेशियां होती हैं उसमें अंतर कर सकते हो। ठीक है, अगले वीडियो में हम जो फंक्शनल स्ट्रक्चर है एक मायोफाइब्रल की, एक पेशी की, एक जो मसल्स है उसकी जो फंक्शनल स्ट्रक्चर है उसके बारे में बात करेंगे। Thank you.